Hey everyone, welcome to Eazy Pharma. तो गाइस आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे hyperthyroidism. तो देखिए हमारा hyperthyroidism kya hota hai, इसको फुल डिटेल में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। तो जैसे कि आप जानते हैं हमारा जो सब्जेक्ट है चल रहा है हमारा Pharmacotherapeutic चल रहा है D Pharma सेकेंड ईयर का। तो हमारा सी सेक्शन यहाँ पे चल रहा है जिसमें कि डायबिटीज़ हमने पहले डिस्कस किया था और जो हमारे यहाँ पे लास्ट video lacture यहाँ पे रहा था उसमें हमने स्टार्ट किया था यहाँ पे थायराइड डिसऑर्डर, यानी हमारे जो थायराइड डिसऑर्डर है ये क्या होते हैं, किस वजह से होते हैं, ये हमने फुल डिटेल में डिस्कस किया था। हमारे जो hypothyroidism है इसको हमने फुल डिटेल में डिस्कस किया था। तो देखिए वो जो हमारा video lacture है उसको आप पहले वॉच करें जिससे कि ये वाला जो हमारा hyperthyroidism रहेगा ये ईजिली आपको समझ में आ सके, क्योंकि वहाँ पे हमने आपको बिल्कुल बेसिक समझाया था, वो आप ईजिली समझ गए होंगे तो ईजिली आपको समझ में आ जाएगा। डायरेक्टली आप इस पाएँ तो ये आपको समझ में आएगा लेकिन उतनी अच्छी तरीके से नहीं आएगा, क्योंकि अभी हमारे क्या है थायराइड से रिलेटेड है, इसलिए हमें जानना होगा यहाँ पे थायराइड ग्लैंड क्या होती है, थायराइड हार्मोन क्या होते हैं, किस कंडीशन में इंक्रीज़ होते हैं, किस कंडीशन में डिक्रीज़ होते हैं। जैसे कि लास्ट video lacture में हमने आपको ये डायग्राम समझाया था, तो नॉर्मली चाहिए थोड़ा सा और हम समझा देते हैं, जिससे कि अगर आप काफ़ी टाइम बाद देख रहे हैं दोनों वीडियो गैप्स है या आप डायरेक्टली इस पर आए तो थोड़ा सा हम आप समझा देते हैं। ये क्या होती है हमारे एक तरह से पूरा ही सिस्टम होता है। ये हमारी क्या होती है थायराइड ग्लैंड होती है। तो हमारी जो थायराइड ग्लैंड होती है हमारे कुछ यहाँ पे लोब होते हैं, राइट लोब लेफ्ट लोब। ये हमारा ऊपर का पार्ट लेरिनक्स होता है एंड हमारे जो यहाँ पे बीच वाला पार्ट होता है, जो हमारा बीच का यहाँ पे कह सकते हैं जोड़ होता है, ये हमारा इस्थमस होता है। ये हमारी थायराइड ग्लैंड होती है, ये जो होती है। साथ ही हमारी जो थायराइड ग्लैंड है ये प्रोड्यूस करती है यहाँ पे टू टाइप के हार्मोन, हमारे जो थायराइड हार्मोन होते हैं, एक होता है हमारा टी थ्री, एक होता है हमारा टी फोर। तो हमारा जो टी थ्री होता है इसके मेन रोल होता है, क्योंकि हमारा जो टी फोर होता है सेल्स वगैरह के अंदर जाके हमारे टी थ्री में कन्वर्ट हो जाता है। तो देखिए हमारा एक तरह से जो टी थ्री है हमारा मेन रोल करेगा, सारा वर्क उसी के ऊपर डिपेंड रहेगा। तो हम कह सकते हैं हमने जो लास्ट देखा था वहाँ पर hypothyroidism होता है, यानी यहाँ पे थायराइड हार्मोन की कमी। आज हम देखेंगे hyperthyroidism, यानी अगर हमारी बॉडी में नॉर्मल क्वांटिटी से जो हमारे क्या थायराइड हार्मोन है वो ज़्यादा हो जाए तो किस तरह के चेंजेस हमें बॉडी में देखने को मिल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे रेगुलेट हो सकती है यहाँ पे स्पीड बॉडी सेल्स, जो बॉडी की क्या है हमारी सेल्स है उनकी जो स्पीड है वो नॉर्मल वर्क से ज़्यादा एक्टिव एक तरह से वहाँ पे हो सकती है। जैसे कि बॉडी एक्टिविटीज़ इंक्रीज, भाई हमारी पूरी बॉडी किस चीज़ से मिलकर बनी है, सेल से मिलकर बनी है, तो हमारी पूरी बॉडी पे एक तरह से इफेक्ट उसका देखने को मिलेगा। स्पेशली कहाँ पे देखने को मिलेगा भाई, हार्ट के ऊपर देखने को मिलेगा, क्योंकि एक तरह से जो सर्कुलेशन है यहाँ पे किस चीज़ का हो रहा है, जो थायराइड हार्मोन है वो सर्कुलेशन उसका ज़्यादा हो रहा है एक तरह से जो हार्ट के पास जा रहा है, तो सीधा सीधा हम कह सकते हैं वहाँ पे हार्ट को डायरेक्टली अफेक्ट करता है। जैसे कि यहाँ पे बीपी इंक्रीज़ हो सकता है, साथ ही में हार्ट रेट तो ऑटोमेटिकली इंक्रीज़ हो जाएगी, डायरिया वगैरह इस तरह कुछ कंडीशन हमें यहाँ पे hyperthyroidism में देखने को मिल सकती हैं। तो इस तरह की हमारी कुछ ही प्रोसेस रही। चलिए अब यहाँ पे हम देख लेते हैं फर्स्ट इसकी डेफिनेशन।
तो hypothyroidism और ओवर एक्टिव थायराइड। अब देखिए यहाँ पे हम इसको ओवर एक्टिव थायराइड क्यों कह रहे हैं, क्योंकि हिसाब से ज़्यादा ओवर एक्टिव हो रहा है, जब भी तो उसकी क्वांटिटी यहाँ पे ज़्यादा हो रही है। इसे कंडीशन, एक कंडीशन होती है इनमें जिसके अंदर the thyroid gland produce and release more hormones than required by the body. अब मान लीजिए जितनी बॉडी को एक तरह से नॉर्मल रिक्वायरमेंट है किस चीज़ की, थायराइड हार्मोन की, वो उससे ज़्यादा रिलीज़ कर रही है। पहले हमारा जो hypothyroidism था उसमें जितना हमारी बॉडी को चाहिए था उतना वो कर ही नहीं पा रही थी, लेकिन यहाँ पे हिसाब से ज़्यादा कर रही है। और जब भाई क्या है नॉर्मल प्रोसेस से ज़्यादा करेगी तो हम कह सकते हैं यहाँ पे जो हमारा थायराइड हार्मोन है उसकी क्वांटिटी ज़्यादा हो जाएगी, सीधा सीधा hyperthyroidism डिसीज़ यहाँ पे डिसऑर्डर हो जाएगा। नेक्स्ट हम यहाँ पे देख लेते हैं, देखिए क्या है हमारे भाई टू हार्मोन होते हैं, जैसे कि हमने आपको बताया थायराइड हार्मोन टी थ्री होता है जिसको हम ट्राई आयोडोथायरोनिन कहते हैं। सेकंड हमारे यहाँ पे थायरोक्सिन होता है जिसको हम यहाँ पे टी फोर कहते हैं। टी फोर हमारा कन्वर्ट होकर कहाँ पर आ जाता है, टी थ्री में ही आ जाता है। ये हमारे टू मोस्ट इंपोर्टेंट यहाँ पे हार्मोन्स होते हैं जो प्रोड्यूस होते हैं यहाँ पे थायराइड ग्लैंड से। अब देखिए इसकी जो यहाँ पे डेफिनेशन है हमने यहाँ पे हिंदी प्लस इंग्लिश में नहीं लिखी है, देन आप चाहें तो इसकी डेफिनेशन सीधा सीधा लिख सकते हैं। हमारी hypothyroidism एक ऐसी कंडीशन होती है जिसके अंदर जो हमारा थायराइड हार्मोन होता है वो थायराइड ग्लैंड से हिसाब से ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी में hyperthyroidism हो जाता है। तो इस तरह की हमारी यहाँ पे डेफिनेशन रहेगी। देन चलिए नेक्स्ट यहाँ पे हम देख लेते हैं इटियोलॉजी। तो इटियोलॉजी यहाँ पे हम किसकी देख रहे हैं, hyperthyroidism की। सीधा सीधा यहाँ पे हम देखेंगे कुछ रीज़न, ऐसे रीज़न जिनकी वजह से हमारा जो थायराइड हार्मोन है वो यहाँ पे नॉर्मल से ज़्यादा हो रहा है, यानी सीधा सीधा हमारा थायराइड हार्मोन यहाँ पे इतना ज़्यादा हो रहा है जिससे कि hyperthyroidism यहाँ पे कॉज हो रहा है। जैसे कि फर्स्ट हम यहाँ पे देखेंगे कुछ यहाँ पे डिसीजेज, जैसे कि ग्रेविस डिसीज़। और हमारी जो ग्रेविस डिसीज़ होती है इसकी वजह से सीधा सीधा हम कह सकते हैं प्राइमरी hypothyroidism यहाँ पे कॉज हो रहा है, तो इसलिए प्राइमरी hyperthyroidism भी यहाँ पे हम इसको कह सकते हैं। ग्रेविस डिसीज़ यहाँ पे क्या होती है, इट इज़ ए कंडीशन, एक ऐसी कंडीशन होती है इन विच जिसके अंदर the immune system destroy thyroid hormone, या सीधा सीधा हम कहें तो स्टिमुलेट। तो अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन आ रहा होगा, सर किस तरह से ये स्टिमुलेट हो रहा है, क्योंकि भाई यहाँ पे इम्यून सिस्टम तो इसको डिस्ट्रॉय कर रहा है थायराइड ग्लैंड को, तो ये स्टिमुलेट यहाँ पे कैसे हो रहा है। अब देखिए स्टिमुलेट का क्या यहाँ पे रीज़न रहा, इसको आगे हम इसके पैथोजेनेसिस में समझेंगे। अभी बस कॉमन सा आप इसको समझ लीजिए कि यहाँ पे स्टिमुलेट हो रहा है। जैसे कि आपने ट्वेल्थ वगैरह में पढ़ा होगा, क्या होता है हमारा फिजिक्स होता है ना, तो हम सपोज कर लेते हैं कि हाँ भाई ये वर्क हो रहा है, हालांकि वो होता नहीं है लेकिन हम सपोज कर लेते हैं। तो इस वजह से मतलब थोड़ा सा आप इसको ऐसे समझ के चलिए, आगे हम इसको क्लियर कर देंगे आपको। एक तरह से क्या हो रहा है भाई, स्टिमुलेट हो रहा है तो कोज कर रहा है, it is to produce an excessive amount of thyroid hormone. क्या भाई हमारी जो थायराइड ग्लैंड है एक तरह से स्टिमुलेट हो रही है, तो सीधा सीधा हम कह सकते हैं वहाँ पर जो हमारी थायराइड की अमाउंट है, क्वांटिटी है, वो हिसाब से ज़्यादा एक्सेसिव अमाउंट में वहाँ पे प्रोड्यूस की जाएगी यहाँ पे थायराइड ग्लैंड के थ्रू, जो हमारा थायराइड हार्मोन होगा। तो hyperthyroidism की कंडीशन यहाँ पे कॉज हो जाएगी। नेक्स्ट यहाँ पर हम देख लेते हैं थायराइड नोडल्स। तो हमारे जो थायराइड नोडल्स होते हैं जिसको सीधा सीधा हम कह सकते हैं सेकेंडरी hyperthyroidism. इसमें क्या होता है, Cell growth in the thyroid gland, यानी जो हमारी सेल्स हैं, थायराइड ग्लैंड की सेल्स हैं, वो एक तरह से भी उनमें ग्रोथ अच्छी खासी हो जाए। जब उनमें ग्रोथ होगी, वो स्टिमुलेट होंगी, तो सीधा सीधा हम कह सकते हैं हमारी जो थायराइड ग्लैंड है वो एक्सेसिव अमाउंट में, ज़्यादा अमाउंट में वहाँ पे प्रोड्यूस करेगी किस चीज़ को, जो हमारे यहाँ पे थायराइड हार्मोन है। यानी एक तरह से जो हमारी थायराइड ग्लैंड है वो एबिलिटी रखती है यहाँ पे क्रिएट करने की more hormones than the body required, जितनी हमारी बॉडी को रिक्वायरमेंट होती है उससे ज़्यादा। तो हमारी यहाँ पे भी hyperthyroidism की कंडीशन आ रही है। हम देख लेते हैं थायरोडाइटिस। तो थायरोडाइटिस क्या एक भाई एक बीमारी है, इट इज़ ए इन्फेक्शन. तो क्या होता है, एक इन्फेक्शन होता है, यानी एक इन्फेक्टेड ये डिसीज़ है of the thyroid gland. Gland की क्या है, एक इन्फेक्टेड डिसीज़ है। अब ये एक तरह से इन्फेक्ट तो उसको कर रही है, तो इन्फेक्ट कुछ इस तरह से कर रही है जिससे कि क्या होता है, यहाँ पे थायराइड जो ग्लैंड होती है वो एक्सेसिव अमाउंट में यहाँ पे प्रोड्यूस करने लगती है किस चीज़ को, जो हमारा थायराइड हार्मोन होता है। एंड नेक्स्ट यहाँ पर हम देखेंगे एक्सेसिव आयोडीन कंजप्शन। क्या होता है, जो हमारी आयोडीन होती है उसको आप अगर नॉर्मल ले रहे हैं तो सही है, कम ले रहे हैं तो भाई Hypothyroidism हो जाएगा, ज़्यादा ले रहे हैं तो hyperthyroidism हो जाएगा। यानी इधर भी कुआ है इधर खाई है तो बीच में आप खड़े हैं तो आपको एक तरह से बीच में ही सही से रहना है, यानी क्वांटिटी आपको सही लेनी है। अब काफ़ी सारे पॉइंट जो आपके माइंड से यहाँ पे गए होंगे, जैसे कि फर्स्ट हमारा ये था जो हमारा डिस्ट्रॉय कर रहे हैं यहाँ पे इम्यून सिस्टम थायराइड ग्लैंड को, तो स्टिमुलेट कैसे हुआ। सेकंड यहाँ पे आप सोच रहे होंगे जो एक तरह से हम कह सकते हैं ये इसको सेल की ग्रोथ कैसे हो रही है। और थर्ड जो मेन रीज़न था यहाँ पे एक तरह से इन्फेक्शन होने के बावजूद यहाँ पे थायराइड ग्लैंड एक तरह से कैसे प्रोड्यूस कर रही है थायराइड हार्मोन को। तो ये जो सारे ही डाउट है, चलिए इसकी पैथोजेनेसिस में यहाँ पे हम समझ लेते हैं। पैथोजेनेसिस में पहले हम देखेंगे इस डायग्राम को। अब आप सोच रहे होंगे सर एक और डायग्राम आ गया, तो देखिए ये जो डायग्राम है आपको एग्जाम में तो बना के आने नहीं है, आपको समझ नहीं है तो आप अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि ये डायग्राम आप अच्छे से समझेंगे जब भी आपको समझ में आएगा इसका पैथोजेनेसिस। पैथोजेनेसिस समझ में नहीं आएगा तो समझ लीजिए जो हमारा hyperthyroidism हो रहा है वो कैसे आप यहाँ पे समझेंगे। तो चलिए इसको देख लेते हैं। तो देखिए नॉर्मल पहले हम समझते हैं क्या आती है हमारे जो यहाँ पे हाइपोथैलेमस है, ये क्या करता है एक तरह से टी आर एच को प्रोड्यूस करता है। ये नॉर्मली पहले आप सब देख चुके हैं। ये एक तरह से क्या करता है, स्टिमुलेट करता है किस चीज़ को, एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड को। तो हमारी एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड हाइपोथैलेमस कहाँ होते हैं, यहाँ पे ब्रेन में होते हैं भाई। तो यहाँ पे जो हमारा क्या है एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड है, ये किसको यहाँ पे प्रोड्यूस कर रहा है, यहाँ पे टी एस एच को, यानी थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ये एक तरह से सीधा सीधा कहाँ पे जाकर बाइंड हो रहा है, यहाँ पे थायराइड के जो रिसेप्टर होते हैं, यानी थायराइड ग्लैंड के रिसेप्टर होते हैं। तो देखिए ये तो हमारी नॉर्मल प्रोसेस हो गई जो पीछे भी हमने देखी थी। अब इसमें न्यू यहाँ पे क्या ऐड हुआ है, तो न्यू हमारा जो पोर्शन है हमारा ये यहाँ पे ऐड हुआ है। अब देखिए इम्यून सिस्टम क्या होता है, हमारी बॉडी में एक ऐसा सिस्टम होता है जो एक तरह से बॉडी को प्रोटेक्ट करने का वर्क करता है। यानी एक तरह सीधा सीधा कह सकते हैं जो हमारी बाह्य क्या जो बाहर से बॉडी के अंदर इन्फेक्शन वगैरह हो रहा है माइक्रो ऑर्गेनिज्म के थ्रू, जैसे बैक्टीरिया हो गया, फंगी हो गया, वायरस हो गए, इनके थ्रू एक तरह से जब बॉडी में इन्फेक्शन वगैरह कोज होता है या बॉडी में कुछ अदर प्रॉब्लम होती है, तो हमारा इम्यून सिस्टम क्या करता है, यहाँ पे एंटीबॉडीज़ को रिलीज़ करता है, जो एक तरह से उसको डिस्ट्रॉय करती हैं और बॉडी को एक तरह से सही कंडीशन में लाती हैं। लेकिन यहाँ पर तो सोचने वाली बात है, जो हमारी क्या है भाई थायराइड यहाँ पे ग्लैंड है, तो ये तो कुछ ऐसा वर्क ही नहीं कर रही जिससे कि इसको एक तरह से डिस्ट्रॉय यहाँ पे किया जाए। तो सीधा सीधा हम कह सकते हैं हमारे जो यहाँ पे इम्यून सिस्टम है, समटाइम ऐसा होता है कि ये इसको गलत समझ लेता है, यानी थायराइड ग्लैंड को गलत समझ लेता है और इसको यहाँ पे डिस्ट्रॉय करने लगता है। और डिस्ट्रॉय क्यों यहाँ पे कर रहा है, क्योंकि इसने इसको यहाँ पे गलत समझ लिया है, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग ऐसी हो गई है। आप सोच रहे होंगे भाई इंसानों में मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, ऑर्गन्स में भी होती है, तो बिल्कुल यहाँ पे होती है, प्रोसेस ऑफ बॉडी की बिल्कुल होती है। तो ये जो एक तरह से मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, ये मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से एक तरह से क्या करती है, यहाँ पे रिलीज़ करती है एंटीबॉडीज़ को, जो एक तरह से यहाँ पे बाइंड होती है यहाँ पे थायराइड ग्लैंड के रिसेप्टार पे आके। अब ये जो क्या होता है अभी कन्फ्यूज़न ही यहाँ पे थायराइड ग्लैंड से भी हो जाती है, ये तो इसने रिलीज़ की, लेकिन ये भी यहाँ पे कंफ्यूज हो जाती है जैसे ही यहाँ पे ये इस पर आके बाइंड होती है। जैसे यहाँ पे बाइंड हुई तो ये तो हमारी नॉर्मल प्रोसेस थी। यहाँ पे क्या था, टी एस एच यहाँ पे जब बाइंड हो रहा था रिसेप्टार पर आके, जैसे पीछे हमने देखा, तो एक तरह से ये इसको स्टिमुलेट कर रहा था थायराइड ग्लैंड को, जिससे कि यहाँ पे थायराइड हार्मोन ये रिलीज़ कर रही थी ज़्यादा क्वांटिटी में। तो यहाँ पे जब ये बाइंड हुई, यहाँ पे एंटीबॉडीज़ आ गए, तो जो क्या है हमारे यहाँ पे थायराइड ग्लैंड है, इसने भी इसको गलत समझ लिया। गलत क्या समझ लिया, इसने सोचा टी एस एच है, इस वजह से इसने क्या कर दिया, यहाँ पे स्टिमुलेट कर दिया। किस चीज़ को, थायराइड ग्लैंड पूरी हमारी स्टिमुलेट हो गई एंटीबॉडीज़ के थ्रू, जिससे क्या एक्सेसिव यहाँ पे अमाउंट में जो हमारा क्या है, जो हमारा थायराइड हार्मोन है टी थ्री और टी फोर, वो यहाँ पे रिलीज़ होने लगा। तो कुछ इस तरह की हमारी ये कंडीशन रहती है। यानी देखिए ऑटो इम्यून सिस्टम ने किसको गलत समझा, यहाँ पे थायराइड ग्लैंड को। थायराइड ग्लैंड ने यहाँ पे क्या समझ लिया, यहाँ पे इसको एंटीबॉडीज़ को, यानी टी एस एच इसने समझा थायराइड ग्लैंड ने, जिससे कि इसने इसको बाइंड होते ही इसने सोचा सिग्नल है पीछे से, बॉडी को रिक्वायरमेंट है यहाँ पे एक्स्ट्रा थायराइड हार्मोन की, तो इसने यहाँ पे इसको रिलीज़ कर दिया। तो यही हमारा पूरा फंडा था जिसमें कि हम कह रहे थे कुछ हमारी कंडीशन ऐसी होती हैं, सारी एंटीबॉडीज़ एक तरह से डिस्ट्रॉय नहीं करती हैं यहाँ पे किस चीज़ को, थायराइड ग्लैंड को, कुछ यहाँ पे स्टिमुलेट भी करती हैं। लेकिन तो hyperthyroidism की अगर कंडीशन आ रही है तो उसके लिए एक मेन रीज़न हमारा ये भी होता है। बाकी हमारी डाइट वगैरह वो तो हम आगे देखेंगे। तो कुछ इस तरह का हमारा नॉर्मल ये प्रोसेस रही। तो जो क्या है हमारी करेक्ट कंडीशन है किस चीज़ की, हमारी इम्यून सिस्टम की, अगर वो बिल्कुल नॉर्मल हो तो किस तरह से प्रोसेस रहेगी। अभी तो हमने देखा इसने गलत समझा, इस वजह से हमारा हुआ। और अगर मान लीजिए करेक्ट हुआ, जो हमारी एंटीबॉडीज़ है इसने थायराइड ग्लैंड ने इसको गलत नहीं समझा है, तो ये क्या कर देगी, इसको यहाँ पे डिस्ट्रॉय कर देगी। अगर ये डिस्ट्रॉय करेगी तो क्या कंडीशन रहेगी, जैसे कि देख लेते हैं करेक्ट कंडीशन। मान लीजिए जो हमारी थायराइड ग्लैंड है उसको क्या करे भाई, यहाँ पे आके डिस्ट्रॉय कर रही है। कौन यहाँ पे, जो ऑटो इम्यून सिस्टम, यानी ऑटो इम्यून सिस्टम एक तरह से हमारी डिसीज है, जो hypothyroidism और hyperthyroidism है दोनों ही हमारी। तो ये क्या करे, एंटीबॉडीज़ रिलीज़ करे जो एक तरह से हमारी थायराइड यहाँ पे रिसेप्टर पा रही है किस चीज़ के, थायराइड ग्लैंड के, और इसको यहाँ पे डिस्ट्रॉय कर रही है। और मान लीजिए इसको भाई डिस्ट्रॉय कर दे, ख़त्म कर दे, तो थायराइड ग्लैंड एक तरह से प्रोड्यूस नहीं करेगी किस चीज़ को, थायराइड हार्मोन को। तो सीधा सीधा हम कह सकते हैं hypothyroidism की कंडीशन फिर हमारी आ जाएगी। यानी एक तरह से दोनों ही तरीके से आफत है, अगर ये कम होती है तो भी एक तरह से दिक्कत है, ज़्यादा होती है तो भी दिक्कत है। तो यहाँ पर hypothyroidism हो जाएगा। इसलिए हमारी जो थायराइड यहाँ पे ग्लैंड है वो इसको गलत समझती है, जिससे कि हमारी पूरी ही कंडीशन होती है। I think आपको बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे समझ आया होगा। देन अब हम देख लेते हैं पूरे ही पैथोजेनेसिस को एक फ्लो चार्ट के थ्रू। देखिए अभी जो हमने यहाँ पे डायग्राम देखा है, ये जो हमारी प्रोसेस चल रही है ना सीक्वेंस वाइज, यही हमारी एक तरह से इसके फ्लो चार्ट में चलने वाली है। तो डायग्राम आपको अच्छे से समझ आया तो पैथोजेनेसिस आपके लिए बिल्कुल ईजी। नॉर्मली क्या करता है हमारा जो टी एस एच होता है यहाँ पे थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ये क्या करता है एक तरह से स्टिमुलेटिंग करता है किस चीज़ को, थायराइड ग्लैंड को, जो एक तरह से ज़्यादा अमाउंट में प्रोड्यूस करती है थायराइड हार्मोन को। तो यहाँ पे वर्क कौन कर रहा है, जो हमारी एंटीबॉडीज़ है सीधा सीधा कहाँ पे जाकर बाइंड हो रही है, रिसेप्टर पे थायराइड एक तरह से ग्लैंड के, और उसको स्टिमुलेट कर रहे हैं क्योंकि थायराइड ग्लैंड ने उसको गलत समझ लिया है, इस वजह से ज़्यादा अमाउंट में वहाँ पे वो प्रोड्यूस किया जा रहा है जो हमारा थायराइड हार्मोन है। साथ में जैसे इसमें क्या हो रहा है अभी ग्रेविस डिसीज़ वगैरह कॉज हो रही है। अब ये जो हमारी ग्रेविस डिसीज़ वगैरह होती है इसकी वजह से साथ में क्या हो रहा है भाई यहाँ पे इसमें टॉक्सिक एडिनोमा और साथ ही में मल्टी नोडुलर और गोइटर, सीधा सीधा हम कह सकते हैं जो गांठ वगैरह हो जाती है वो थायराइड ग्लैंड वगैरह में बन जाती है। तो उस कंडीशन में भी क्या होता है जो थायराइड हार्मोन होता है वो एक्सेसिव अमाउंट में वहाँ पे प्रोड्यूस होने लगता है। जैसे कि सीधा सीधा हम कह सकते हैं हमारा जो थायराइड प्रोडक्शन है independent of T S H, T S H पे देखिए डिपेंड तो होता है लेकिन पूरा तरीके से नहीं होता है। यानी मान लीजिए अगर पीछे से सिग्नल आ रहा है थायराइड ग्लैंड के पास कि भाई बॉडी में कम है आप ज़्यादा रिलीज़ कीजिए, तो उस कंडीशन में क्या होता है उसको रिलीज़ करती है, थोड़ा ज़्यादा भी कर देती है, जिससे कि यहाँ पे hyperthyroidism हो रहा है। लेकिन अगर एक तरह से टी एस एच जो है ये इसको स्टिमुलेट ना करे तो भाई कुछ क्वांटिटी में तो फिर भी वो रिलीज़ करेगी, लेकिन क्या है थोड़ा सा कम करेगी, पूरी क्वांटिटी में नहीं करेगी। अब इनकी वजह से हमें क्या हो रहा है प्राइमरी हाइपर यहाँ पे कॉज हो रहा है जो हमारी पूरी कंडीशन थी। साथ ही में इसमें एक चीज़ और आप ऐड कर सकते हैं जैसे एक्यूट थायरोइडाइटिस, ये कैसे भी एक तरह से बीमारी होती है, इसमें अभी क्या हो रहा है damage of thyroid follicle cells, ये हमारे यहाँ पे डैमेज हो रहा है एक तरह से कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं, ये भी प्राइमरी hyperthyroidism का यहाँ पे रीज़न होता है। एक चीज़ आप इसमें और ऐड कर सकते थे, जैसे कि पीछे भी हमने देखा था, हमने थोड़ा सा यहाँ पे इसको ज़्यादा लेंथ ही नहीं किया, इस वजह से ऐड नहीं किया है। जैसे कि हमारा थायरोइडाइटिस होता है, ये क्या होता है एक इन्फेक्शन होता है जिसकी वजह से क्या हो जाता है जो थायराइड ग्लैंड वगैरह होती है उसमें हो रहा है, तो थोड़ा सा वहाँ पे जो प्रोडक्शन है वो इंक्रीज़ वहाँ पे हो सकता है। तो इस तरह का हमारी पूरी यहाँ पे प्रोसेस थी। नेक्स्ट यहाँ पे हम देख लेते हैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, नॉर्मली हम कहें तो सिम्टम्स। देखिए हाइपोथायरॉयडिज्म जो था और हमारा जो hyperthyroidism है, इसके जो एक तरह से सिम्टम होंगे ये बिल्कुल अपोजिट होंगे। उसमें क्या होता है भाई वेट जो था वहाँ पे गेन हो रहा था, यहाँ पे वेट लॉस हो जाएगा, कम हो जाएगा। स्वेटिंग पसीना आ सकता है, साथ में विजन चेंजेस, आंखों में एक तरह से चेंजेस विजन में देखने को मिल सकता है। यहाँ पे स्लीप इश्यूज क्या है, नींद की समस्या भी एक तरह से हो सकती है। Thin warm and moist skin, जो एक तरह से स्किन होती है ना बॉडी की, वो आपको थोड़ी सी गर्म देखने को मिल सकती है और मोस्ट भी यहाँ पे देखने को मिल सकती है। साथ ही में हार्ट प्रॉब्लम, भाई हार्ट की प्रॉब्लम वहाँ पे आ सकती है। जो क्या था हमारा यहाँ पे hyperthyroidism हो रहा है, तो सीधा सीधा हम कह सकते हैं जो हार्ट रेट वगैरह है वो भी यहाँ पे इंक्रीज आपको देखने को मिल सकती है। और जो हमारे यहाँ पे हाइपोथायरॉयडिज्म होता है उसमें आपको डिक्रीज देखने को मिल सकती है। आई पेन क्या होता है, आई आंखों में दर्द देखने को मिल सकता है। मसल्स वीकनेस, तो मसल्स वीकनेस भी एक तरह से यहाँ पे देखने को मिल सकती है। नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट, सीधा सीधा जो हमारी सेल्फ लाइफ है, डाइट है, उसमें चेंजेस कर सकते कैसे हम इसको थोड़ा सा नॉर्मल कर सकते हैं, जिससे अवॉइड स्मोकिंग, स्मोकिंग को अवॉइड कर देना चाहिए, प्रॉपर एक्सरसाइज यहाँ पे करनी चाहिए, स्ट्रेस को मैनेजमेंट करना चाहिए। वो देखिए डाइट में हम वहाँ पे क्या ले रहे थे, आयोडीन वगैरह ले रहे थे, यहाँ पे ज़्यादा हो रहा है तो आयोडीन वगैरह को यहाँ पे हम थोड़ा सा कम कर सकते हैं, जैसे कैल्शियम, विटामिन डी और लेस आयोडीन, इस तरह की कुछ डाइट यहाँ पे हम ले सकते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट, यानी कुछ थेरेपी, कुछ दवाइयाँ, जिससे कि एक तरह से हम क्या करेंगे यहाँ पे नॉर्मल इनको हम कहते हैं एंटी थायराइड ड्रग। अब एंटी थायराइड ड्रग एक तरह से क्या करेगी, जो हमारी थायराइड हार्मोन है उसकी क्वांटिटी को एक तरह से कम करने का वर्क करती हैं। अब देखिए कुछ सिचुएशन ऐसी होती है जैसे कि हमने आपको ट्रीटमेंट में वहाँ पे डिस्कस किया था hypothyroidism के, हम इनको थोड़ा सा ज़्यादा खा लेते हैं एक्सेस अमाउंट में, कुछ ज़्यादा क्वांटिटी में, तो क्या हो जाता है यहाँ पे hypothyroidism की कंडीशन में ही आ जाती है। तो इन्हें हमें उस क्वांटिटी लेना है, यानी उस टाइम तक लेना है, जिससे कि वो हमारे जो थायराइड का लेवल है वो नॉर्मल आए रहेगी, नॉर्मल से कम भी वहाँ पे ना जाए, वरना वहाँ भी डिसीज़ हो जाएगी। तो नॉर्मल हमें करना है तो सीधा सीधा हम कह सकते हैं हार्मोन इनहिबिटिंग मेडिकेशन, जो हमारा थायराइड हार्मोन है उसको इनहिबिट करने की मेडिकेशंस यहाँ पे हम लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे मिथिमाजोल, साथ ही में ग्लूकोकोर्टिकोइड्स और radio active iodide, beta blockers like जैसे प्रोप्रेनोलोल। तो ये हमारी कुछ ऐसी मतलब चीज़ें हैं। अब देखिए प्रोप्रेनोलोल जो ये एक तरह से क्या वर्क करेगा, जो हमारी हार्ट बीट वगैरह है उसको कम करेगा, यानी ब्लड प्रेशर को कम करेगा। तो इस तरह के जो हमारे सिम्टम्स कॉज हो रहे हैं किस चीज़ के अंदर, hyperthyroidism के अंदर, तो उनको यहाँ पे ट्रीट करने के लिए ये हम दवाई दे रहे हैं, साथ ही में थायराइड हार्मोन जो है उसके जो एक तरह से लेवल है ज़्यादा हो रहा है उसको कम करने के लिए। तो इस तरह का हमारा पूरा ये टॉपिक रहा। I hope आपको पूरा ही टॉपिक बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे समझ आया होगा। अब आप कमेंट करके बताएं आपको पूरा ही video lacture कैसा लगा। अब देखिए इससे रिलेटेड कोई भी आपका डाउट होता है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। एंड आप हमारा चैनल बनाया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं इस तरह की वीडियो लेक्चर्स देखने के लिए। एंड आप video lacture को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर किया करें जिससे उनको भी बेनिफिट्स मिल सके। एंड हमारा जो यहाँ पे सब्जेक्ट चल रहा है pharmacotherapeutic D pharma second year का, तो इसमें हमारा जो सी सेक्शन है ये भी यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। कि हमारा जो नेक्स्ट video lacture यहाँ पर रहेगा उसमें हम डिस्कस करेंगे जो हमारा यहाँ पे सेक्शन डी रहेगा, सेंट्रल नर्वस सिस्टम डिसीज़ वगैरह जो डिसऑर्डर हमारे होंगे उनको। तो मिलते हैं जल्दी ही आपसे नेक्स्ट video lacture में।